यदि आप दूसरों की सहायता करेंगे तो प्रभु आपकी सहायता करेंगे, प्रभु आपकी मदद करेंगे और आपके जीवन में प्रभु कार्य करेंगे।
जो कुछ उनके जीवन में हो रहा है खुदावंद, परिस्थितियाँ बदलें, दुख, समस्या, कर्जे, प्रॉब्लम्स और जो कुछ भी उनके लाइफ का स्ट्रगल है खुदावंद, आज की ये शाम है कि इनके जीवन में वो छुटकारा आए खुदावंद यीशु मसीह। हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer center में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में, और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में कार्य करेंगे। दोस्तों, यदि आप दूसरों की मदद करेंगे, यदि आप दूसरों की सहायता करेंगे तो प्रभु आपकी सहायता करेंगे, प्रभु आपकी मदद करेंगे और आपके जीवन में प्रभु कार्य करेंगे। इसीलिए बाइबल हमें सिखाती है कि दूसरों की मदद करो, दूसरों की सहायता करो, क्योंकि जब हम सहायता करते हैं, जब हम मदद करते हैं तो परमेश्वर स्वयं हमारी मदद करते हैं, हमारी सहायता करते हैं। जैसे हम लोग देखते हैं यहोशू की किताब उसके 6 अध्याय और 25 पद में, जहाँ पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
और यहोशू ने राहाब वेश्या और उसके पिता के घराने को वरन उसके सब लोगों को जीवित छोड़ दिया, और आज तक उनका वंश इज़राइल के बीच में रहता है, क्योंकि जो दूत यहोशू ने यरीहो का भेद लेने को भेजे थे उनको उसने छिपाए रखा था। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि यहोशू ने जब यरीहो पर आक्रमण किया तो वे सब लोगों को मारते चले गए, परंतु उन्होंने राहाब वैश्या को जीवित छोड़ दिया और उसके पूरे घराने को जीवित छोड़ दिया। क्या कारण था उसे जीवित छोड़ने का? कारण यह था कि जब यहोशू ने दो लोगों को भेजा था यरीहो का भेद लेने के लिए, तो उस समय इस राहाब वैश्या ने उन दो व्यक्तियों को अपने घर में छिपा दिया था। जब यरीहो का राजा उन्हें मारने के लिए उन्हें ढूंढ रहे थे, जब लोग उन्हें ढूंढ रहे थे, राजा उन्हें ढूंढ रहे थे, सैनिक उन्हें ढूंढ रहे थे, तब इस वैश्या ने, इस राहब ने उन दोनों को अपने घर में, अपनी छत में छिपा दिया था और जो लोग उन्हें ढूंढ रहे थे उन्हें गलत रास्ते पर भेज दिया था। इस कारण से इन दोनों की जान उस दिन बच गई। तब राहब ने इनसे एक वादा करवाया था कि जब तुम यरीहो पर अधिकार करने के लिए आओगे तब तुम मेरे पिता के घराने पर और मुझ पर दया करना। और ठीक उसी प्रकार से यहोशू ने किया। जब उन्होंने पूरे देश पर कब्जा किया तो उस समय उन्होंने राहब को छोड़ दिया। क्यों छोड़ दिया? क्योंकि उसने पहले उनकी सहायता की थी, क्योंकि राहब ने उनकी मदद की थी, क्योंकि राहब ने उनकी सहायता की थी, इसलिए आज यहोशू ने उन्हें उसे छोड़ दिया। और बाइबल कह रही है कि आज तक उसका घराना वहाँ रहा करता है।
दोस्तों, ये कहानी हमें सिखाती है कि जब आप दूसरे की मदद करते हैं, जब आप दूसरे की सहायता करते हैं, तो परमेश्वर आपकी सहायता करते हैं, परमेश्वर आपकी मदद करते हैं। एक वचन हम लोग और देखेंगे, नीति वचन किताब उसका 11 अध्याय 25 पद कहता है कि जो दूसरों की खेती सींचता है उसकी खेती भी सींची जाएगी। मीन्स परमेश्वर उसकी खेती को सींचता है। जो व्यक्ति दूसरे की खेती को सींचता है, दूसरे की मदद करता है, दूसरे के लिए कार्य करता है, दूसरे की सहायता करता है, परमेश्वर स्वयं उसकी सहायता करता है, परमेश्वर स्वयं उसकी खेती को सींचता है, परमेश्वर स्वयं उसे फलवंत करता है, उसे आशीषित करता है, उसे आगे बढ़ाता है। तो आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि आप भी दूसरों की मदद करें, आप भी मदद के लिए अपने हाथों को बढ़ाएं, सहायता के लिए अपने हाथों को बढ़ाएं। ये ना सोचें कि मैं कहां से करूंगा, ये फिर कहीं इसकी मदद करके मैं खुद संकट में न पड़ जाऊं। नहीं, राहब ने ऐसा नहीं सोचा, जबकि हो सकता था कि अगर राजा को, सैनिकों को पता चलता कि राहब ने उन्हें छुपा रखा था तो वो राहब को ही मार देते, उसके घराने को ही मार देते। लेकिन उसने अपनी चिंता न करते हुए उन दो व्यक्तियों की उसने सहायता की। दोस्तों, इसी प्रकार से परमेश्वर चाहते हैं कि हम दूसरों की सहायता करें। इसीलिए बाइबल कहती है कि जितना भला कर सकता है उतना भला कर, भला करने में अपने हाथ को पीछे मत कर, भलाई को करता रहे। तो आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा, यदि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, उसके पीछे चलते हैं, तो भलाई करते रहें, सहायता करते रहें, मदद करते रहें, क्योंकि आपकी सहायता परमेश्वर की ओर से आएगी, आपकी सहायता परमेश्वर की ओर से आएगी, आपकी मदद परमेश्वर करेगा, आपकी सिंचाई, आपकी खेती की सिंचाई परमेश्वर करेगा, आपकी चिंता परमेश्वर करेगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
सबको जय मसीह की। मेरा नाम मनीष टप्पो है, मैं झारखंड से बोल रहा हूँ। मेरी दो गवाही है। पहली गवाही है कि मैं एग्ज़ाम के लिए प्रेयर रिक्वेस्ट भेजा था, मैं एग्ज़ाम में पास हो चुका हूँ। और दूसरी गवाही है कि मेरा भाई जेल में था, उसे भी बेल मिल चुका है। इसके लिए मैं प्रभु यीशु का धन्यवाद देता हूँ। ब्रदर pk masih और amrita masih को, सिस्टर amrita masih को भी धन्यवाद देता हूँ और पूरे टीम को धन्यवाद देता हूँ। जय मसीह की।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सब ने वचन सुना और उसे सुनकर आशीष पाई है और आप जान गए हैं कि आपको क्या करना है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें।
धन्यवाद करते हैं सामर्थ्य हमारे दयालु पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आप बहुत अच्छे पिता हैं और बहुत ही अच्छे मित्र हैं। हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा का धन्यवाद करते हैं। पवित्र आत्मा का जो हमारे बीच में है, हमारा सपोर्टर, हमारा गाइडर जो है, हम तेरा धन्यवाद करते हैं मेरे प्रभु। सच में मेरे प्रभु जी, आपके नाम की महिमा को करते हैं। होली स्पिरिट, आज की सुंदर शाम में अपने लोगों के जीवन में परमेश्वर आप कार्य करें मेरे पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे परमेश्वर पिता, पवित्र आत्मा की शक्ति और सामर्थ्य से आप अपने लोगों को भरे मेरे खुदावंद। मैं धन्यवाद देती हूँ प्यारे प्रभु जी। इस समय पिता परमेश्वर, यदि कोई भी भाई बहन पहली बार हमारे साथ इस प्रार्थना में शामिल हुए हैं मेरे पिता, मेरे प्रभु, जितने लोग इस वीडियोस को वॉच कर रहे हैं खुदावंद प्रभु, उनके जीवन में आपके कार्य को चाहते हैं। खुदा आज आप उन्हें स्पर्श करें। खुदावंद आज आप उनके दिल की बातों को जानें, आज आप उनके हालातों को बदलें, जो कुछ उनके जीवन में हो रहा है खुदावंद परिस्थितियां बदलें, दुख, समस्या, कर्जे, प्रॉब्लम्स और जो कुछ भी उनके लाइफ का स्ट्रगल है खुदावंद आज की ये शाम है कि इनके जीवन में वो छुटकारा आए। खुदावंद यीशु मसीह धन्यवाद करते पिता, विशेष रूप से धन्यवाद करते कि दिन भर में एक एक क्षण, एक एक पल में परमेश्वर आपने अपनी सुरक्षा में हम सबको रखा, हमारी फैमिली को, बच्चों को आपने सुरक्षित रखा। और आज जितने लोग इस प्रार्थना में शामिल हैं वो इस बात के लिए धन्यवादी हैं कि पिता आपका फेवर, आपका प्रोटेक्शन, आपका सपोर्ट पूरे दिन भर में हमारे साथ में रहा पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ आपकी भलाइयों को हमने अपने जीवनों में देखा है खुदा, हम धन्यवाद करते हैं और आज के गवाहियों के लिए भी आपका धन्यवाद करते खुदा कि बहुत भाई बहन हैं जो इस समय प्रभु गवाहियों के साथ बैठे हैं, उनका हृदय आनंद से भरा है, उनका हृदय धन्यवाद से भरा है और ये धन्यवाद की भेंट वो तेरे पास लेकर आए खुदा, इसे रिसीव करे Lord Father. Thank you Jesus. मैं प्रार्थना करती हूँ पिता आज के वचन के लिए प्रभु, आपका वचन सबसे बड़ी सामर्थ हमारा है खुदा। आपका वचन ही है प्रभु जो हमें हर दिन तैयार करता है, वो ताया हुआ वचन है प्रभु यीशु मसीह। मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ पिता। मेरे प्रभु, जिस प्रकार हमने इस बात को देखा कि प्रभु जब हम भलाई को करते हैं तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा है, बहुत ही बड़ा रिवॉर्ड और बहुत ही बड़ी ब्लेसिंग उस, उसके पीछे है। खुदावंद हमने देखा जब भेदियों को यरीहो में भेजा गया प्रभु भेद लेने के लिए मेरे परमेश्वर, तो आपने मेरे परमेश्वर पिता वहां पर राहाब वेश्या को तैयार किया मेरे परमेश्वर कि वो उन लोगों के लिए भलाई को करे और उन्हें छिपाया। और सच में मेरे परमेश्वर उसके लिए वो, वो उसके लिए और उसके घराने के लिए एक बहुत बड़ी आशीष को उसने अपने जीवन में रिसीव किया। मेरे परमेश्वर आज प्रभु जो भलाइयां परमेश्वर तेरे लोग अपने जीवनों में करते आ रहे हैं या फिर कर रहे हैं या फिर करने का प्लान कर रहे हैं खुदा, तो मैं प्रार्थना करती हूँ जिस प्रकार परमेश्वर आपने राहाब के और उसके घराने में किया, ऐसे ही आप इनके और इनके घराने में, इनके बच्चों के लिए, इनके जानने वालों के जीवन में ऐसे ही बड़े आश्चर्य कर्म को करें। खुदा जो भी भलाइयां प्रभु ये आपके राज्य में कर रहे हैं, जो भी भलाइयां प्रभु ये अन्य लोगों के साथ कर रहे हैं, जो भी भलाइयां परमेश्वर पिता इनके द्वारा की जा रही हैं और जिन भलाई के कामों के लिए तूने इन्हें सृजा है खुदा, उसके अकॉर्डिंग जब ये कर रहे हैं खुदा आपकी ओर से रिवॉर्ड मिलने पाए, आपकी ओर से परमेश्वर वो इनाम मिलने पाए जो इनाम आपने ठहराया है, वो उद्धार, वो स्वर्ग का राज्य, वो बड़ी ब्लेसिंग, वो आशीष, वो भरपूरी का जीवन प्रभु आपके लोगों के पास होने पाए परमेश्वर पिता। प्रभु ये इस रिवॉर्ड के हकदार हैं खुदा, जो रिवॉर्ड आपकी ओर से रखा गया है खुदावंद। जिस प्रकार आपका वचन अकॉर्डिंग टू वर्ड प्रभु ये कार्य कर रहे हैं खुदा, आपका वचन इस बात को कहता है क्योंकि वचन सच्चा है मेरे प्रभु। ये वचन प्रभु उनके जीवनों में कार्य करे मेरे प्रभु जी, क्योंकि पिता हर एक इनाम प्रभु आपकी ओर से आपके लोगों को मिलता है परमेश्वर। इनके भलाई का प्रतिफल इन्हें, इनके परिवार, इनके बच्चों के जीवनों में आए खुदा। जब प्रभु ये किसी को सपोर्ट कर रहे हैं पिता, किसी को पिता अपने व-, परमेश्वर तेरे वचनों के द्वारा प्रभु उत्साहित कर रहे हैं खुदा, किसी के हाथ को थाम कर परमेश्वर उसे आगे बढ़ने के लिए प्रभु उत्साहित कर रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं, तेरे राज्य में उन्हें शामिल कर रहे हैं। जो भी भले कार्य प्रभु तेरे बेटे और बेटियों के द्वारा किए जा रहे हैं एट प्रेजेंट, इन फ्यूचर प्रभु यीशु मसीह के नाम से आप उन्हें ब्लेस करें परमेश्वर पिता। Thank you Lord Father. इस समय एक एक जो प्रार्थना विनतियां परमेश्वर आपके लोग लेकर आए हैं, वो prayer रिक्वेस्ट परमेश्वर आपके हाथों में देते हैं। प्रभु इनके जीवन से डिप्रेशन को दूर कर, इनके जीवन से एंजाइटी को दूर कर, इनके लाइफ से प्रभु हर प्रकार की निराशा को दूर कर, इनके लाइफ से प्रभु यीशु मसीह हर प्रकार का डाउट दूर करें, हर प्रकार का एडिक्शन दूर करें, हर प्रकार का कर्जा दूर करें, हर प्रकार के बंधनों को दूर करें प्रभु, हर प्रकार की नकारात्मक नेगेटिव थॉट्स को आप दूर करें परमेश्वर। आज की इस सुंदर शाम में इन्हें तैयार करें नई बातों में ग्रो अप होने के लिए। जो भले काम कर रहे हैं उसकी आशीष को ये रिसीव करें और अपने जीवन के हर एक क्षेत्र में स्टेप वाइज स्टेप प्रभु तेरी शिक्षा में बढ़े मेरे खुदावंद। धन्यवाद। इनके फैमिली में प्रभु आपकी आशीष हो, इनके बच्चों के लाइफ में आपकी आशीष हो, इनके पर्सनल लाइफ में आपकी आशीष हो। ये हर एक बात को मैनेज करते हुए चलने पाए प्रभु, ताकि जब इनका जीवन आशीषित हो तो ये दूसरे के लिए भी आशीष का कारण ठहरे। सच में मेरे परमेश्वर, तेरा वचन कहता है कि बुराई से ना हारो वरन भलाई से बुराई को जीत लो। इस वचन के अकॉर्डिंग परमेश्वर पिता आपके लोग प्रभु भलाई में जीतने पाए, बुराई को हराकर भलाई में जीतने पाए परमेश्वर। ऐसा आप अपने लोगों के जीवन में करें खुदा। आज के शाम में परमेश्वर जितने लोग प्रभु अपने आप को थका हुआ महसूस कर रहे खुदा, अपने आप को कमजोर महसूस कर रहे हैं, शरीर में दुर्बल महसूस कर रहे हैं, बीमारियों में है खुदा, यीशु नासरी के नाम से इसी समय आप स्पर्श कीजिए, आप छू लीजिए, आपके लहू को अप्लाई करते हैं, वो पवित्र बेशकीमती लहू, चंगाई वाला लहू, तेरा नाम परमेश्वर हम इनके लिए अनाउंस करते हैं और यीशु के नाम से इसी वक्त तेरे लोग चंगे हो जाएं। यीशु के नाम से शरीर चंगे हो जाएं, यीशु नासरी के नाम से हर एक अंदरूनी अंग यीशु के नाम से चंगे हो जाएं, हर प्रकार की समस्या यीशु नासरी के नाम से चली जाए, दर्द, तकलीफ, घाव, चोट, इन्फेक्शंस यीशु नासरी के नाम से इनके शरीर से नष्ट हो जाए। खुदावंद इनका शरीर हष्ट पुष्ट और चंगा हो जाए, इनकी हड्डियां पुष्ट होने पाए यीशु नासरी के नाम से। धन्यवाद। आज रात में अच्छी नींद को दीजिए प्रभु। पिता, नींद से रिलेटेड बहुत सारी समस्याओं का सामना इस समय आपके लोग कर रहे हैं खुदावंद। बहुत ज्यादा वर्कलोड, बहुत ज्यादा स्ट्रेस, बहुत ज्यादा गलत बातों को सोचना, बहुत ज्यादा गलत विचार, मेरे प्रभु आज ये सारी बातें दूर हों। ये सुकून भरी नींद, जैसे कि आपका वचन कहता है, सुख भरी नींद आज आपके लोगों को मिले। खुदावंद चैन से और विश्राम से वो सोने पाए, नया दिन आपके साथ में देखें। खुदावंद जो बच्चे रात में बहुत ज्यादा चिल्लाते हैं, रोते हैं मेरे परमेश्वर, खुदा उन बच्चों के जीवन में आपकी शांति को चाहते हैं। खुदावंद धन्यवाद देते परमेश्वर। प्रभु हर एक को आप बढ़ाएं, हर एक को आप सफल करें, हर एक को आप आत्मिकता में बढ़ाएं। प्रभु यूं ही हम वचन, प्रार्थना और संगति में बने रहें, जो हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब में और प्रभु फेसबुक में अपने प्रार्थना निवेदन निरंतर भेज रहे हैं। खुदा उन भाई बहनों पर अपनी दया को सदा सर्वदा के लिए बनाए रखें। खुदा वो आपके लोग हैं, आप उन पर दया करें। धन्यवाद देते हैं, सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हैं। इस शाम के समय जब हम सब संगति के सहभागी बने, ये आनंद का विषय है और हम खुश होकर हृदय से एक बार फिर से आपका धन्यवाद देते हैं। यीशु के नाम से इस प्रार्थना को मांग लेते हैं। आमीन, आमीन और आमीन।